आज के लेक्चर में हम लोग algorithm के कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। स्टेप बाय स्टेप रिप्रेजेंटेशन किसी भी प्रॉब्लम का algorithm कहलाता है। तो किसी भी प्रॉब्लम को स्टेप बाय स्टेप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे उसको आज हम लोग देखते हैं। कुछ क्वेश्चन करेंगे जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन होगा write an algorithm, write an algorithm to find the sum of two numbers. Write an algorithm to find the sum of two numbers. दो नंबर्स को सम करने का algorithm हम लोग लिखेंगे। अब algorithm क्या होता है? रिप्रेजेंटेशन स्टेप बाय स्टेप किसी प्रॉब्लम के सोल्व करने का। अब प्रॉब्लम हमारा है दो नंबर को ऐड करना है, तो दो नंबर को ऐड करने के लिए हमें क्या क्या करना होगा। अगर हमें सिस्टम में करना है तो सिस्टम को स्टार्ट करना होगा। उसके बाद हमारे पास दो नंबर होना चाहिए जिसको ऐड करना है। जब दो नंबर मिल जाएगा तो उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे, और ऐड करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, उसको आउटपुट दे देंगे जो आंसर आ गया है। और जब हम लोग सिस्टम को स्टार्ट किए हैं तो स्टॉप भी करेंगे। तो पहला स्टेप इसमें आ जाएगा step first, start. Step first में क्या करेंगे, जब भी हम लोग algorithm लिखेंगे तो स्टेप फर्स्ट हमारा स्टार्ट होगा और लास्ट स्टेप हमारा स्टॉप हो जाएगा। तो स्टेप फर्स्ट में हम लोग स्टार्ट कर दिए। स्टेप सेकंड, आपको यही समझना है कि स्टेप सेकंड में हमें क्या चाहिए। स्टेप सेकंड में हमें वो दो नंबर चाहिए जिसको हमें ऐड करना है। तो हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं टेक्स्ट इनपुट या रीड, यहाँ पे हम करते हैं रीड टू नंबर्स, और नंबर्स हम यहाँ पे मान लेते हैं A and B, numbers A and B. तो दो नंबर हम ले लिए यहाँ पे ए एंड बी। अब स्टेप थ्री में हमें जब दोनों नंबर मिल गया है तो स्टेप थ्री में क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग कर लेंगे sum equal to A plus B. आप यहाँ पे कुछ भी ले सकते हैं, ऐड सम कुछ भी ले सकते हैं। जब हम लोग ऐड कर लेंगे तो स्टेप फोर में क्या करेंगे, इसको हमें रिजल्ट मिल चुका है किस रूप में, तो सम के रूप में। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, प्रिंट कर लेंगे। तो यहाँ पे डिस्प्ले द सम, सम को यहाँ पे हम लोग डिस्प्ले कर लिए। अब देखिए हम यहाँ पे रीड कर लिए, प्रोसेसिंग कर लिए, आउटपुट दे दिए। अब हमारा स्टेप कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट किए हैं तो लास्ट स्टेप में क्या हो गया आपका, स्टेप फाइव स्टॉप।
हो गया आपका stop. That is algorithm of two numbers, adding two numbers, यानी कि दो नंबर्स को जोड़ने का ये algorithm हो गया। तो इसमें क्या मुख्य मुख्य रूप से क्या आ रहा है आपको, स्टार्ट स्टॉप तो सबको ही समझ रहा है। रीड करेंगे, इनपुट लेंगे, इनपुट लेने के बाद उसको प्रोसेसिंग करेंगे और प्रोसेसिंग करने के बाद हम लोग उसका आउटपुट देंगे। हम लोग भी यही काम करते हैं, कंप्यूटर भी यही काम करता है कि पहले इनपुट लेता है, फिर उसके बाद प्रोसेसिंग करता है और प्रोसेसिंग करने के बाद उसका आउटपुट देता है स्क्रीन पे। हम लोग भी यही करते हैं, पहले सुनते हैं, उसके आंसर को हम लोग अपने माइंड में प्रोसेसिंग करते हैं और फिर हम लोग उसका जवाब देते हैं। तो कहीं भी यही प्रोसेस होता है। तो दो नंबर को ऐड करने का आप algorithm लिखना सीख गए। अब आगे हम लोग एक और क्वेश्चन करके देखते हैं। क्वेश्चन हम लोग का रहेगा, write an algorithm to find the area of circle, find the area of circle. तो सर्कल के एरिया निकालने का algorithm निकला है। तो आपको एरिया निकालने के लिए आपके फार्मूला पता होना चाहिए। तो एरिया इक्वल टू क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, जहाँ पे पाई क्या है, कांस्टेंट है, और आर क्या है आपका, रेडियस है। तो यहाँ पे एरिया तभी आप फाइंड कर सकते हैं जब आपके पास रेडियस की जानकारी होना चाहिए। तो यहाँ पे इनपुट हमें क्या लेना होगा, रेडियस। तो आप स्टेप वन में तो स्टार्ट ही रखेंगे, स्टेप टू में क्या कर देंगे कि यहाँ पे इनपुट करेंगे कि read radius, radius of circle. Circle के रेडियस को आप यहाँ पे रीड करेंगे, यहाँ पे प्रोसेसिंग करेंगे। प्रोसेसिंग में क्या करेंगे, यहाँ पे एरिया लिखेंगे, area equal to three point one four multiply by R multiply by R, और यहाँ पे डिस्प्ले कर देंगे, और डिस्प्ले एरिया। तो यहाँ पे देखिए हम लोग इनपुट लिए, प्रोसेसिंग किए, एरिया को डिस्प्ले कर दिया, रिजल्ट दे दिए, स्टॉप कर दिए। ये सिंपल algorithm हो गया किसी भी सर्कल के एरिया को फाइंड करने के लिए। अगर आपको कहेगा कि रेक्टेंगल का एरिया निकालें तो रेक्टेंगल के एरिया के लिए आपको क्या यहाँ पे रीड करना पड़ेगा। आप रेक्टेंगल के लिए जानते हैं कि area equal to length into breadth होता है। तो यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ दोनों को रीड करेंगे, यहाँ पे area equal to length multiply by breadth कर देंगे, यहाँ पे एरिया को डिस्प्ले कर देंगे, बस हो गया। तो ये आपका algorithm हो गया फाइंड करने का एरिया ऑफ सर्कल। एक और क्वेश्चन हम लोग करते हैं, write an algorithm, write an algorithm to convert, to convert a degree Celsius to Fahrenheit. आपको टेम्परेचर मिलेगा डिग्री सेल्सियस में, कन्वर्ट करना है फ़ारेनहाइट में, तो उसको हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे उसको भी देख लेते हैं।
सबसे पहले आपको इसको कन्वर्ट करने का फार्मूला पता होना चाहिए। फार्मूला क्या है, C by five equal to F minus thirty two by nine. Convert किस में करना है, फ़ारेनहाइट में। कहाँ से, डिग्री सेल्सियस से। इसका मतलब आपके पास डिग्री सेल्सियस मिलेगा, फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ से फार्मूला कैलकुलेट करेंगे तो नाइन को इधर लाएंगे तो nine C divide by five हो जाएगा equal to F minus thirty two. Thirty two को इधर लाएंगे तो nine divide by five into C plus thirty two equal to Fahrenheit. तो ये आपका फार्मूला हो गया। कैलकुलेशन आप यहाँ पे करेंगे, सी का वैल्यू पुट करेंगे, फ़ारेनहाइट का वैल्यू यहाँ पे आपको मिल जाएगा। इसका स्टेप कैसे लिखेंगे, तो आपको क्या चाहिए, डिग्री सेल्सियस चाहिए। तो यहाँ पे करेंगे read temperature in degree Celsius. Processing में क्या करेंगे, तो F equal to nine divide by five into C और प्लस थर्टी टू। यहाँ पे डिस्प्ले कर देंगे। डिस्प्ले किसको करना है, तो फ़ारेनहाइट को, तो एफ को डिस्प्ले एफ में निकाले हैं तो एफ को डिस्प्ले कर देंगे और स्टॉप करेंगे। That is the algorithm to convert degree Celsius temperature to Fahrenheit. तो ये सिंपल सिंपल algorithm होता है, इसी को स्टेप बाय स्टेप हम लोग लिख देते हैं किसी प्रॉब्लम को सोल्व करने का, तो इसी को बोलते हैं algorithm. अब आपको algorithm क्या होता है क्लियर हो रहा होगा। एक और प्रॉब्लम करते हैं, थोड़ा सा इसे और आगे स्टेप बढ़ाते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम हम लोग का होगा write an algorithm to compare two numbers. Write an algorithm to compare two numbers, यानी यहाँ पे आपको दो नंबर्स मिलेगा और उन दोनों नंबर्स को कंपेयर करना है कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। दो नंबर को कंपेयर करने का algorithm. तो दोनों नंबर को जब भी आप कंपेयर करेंगे तो एक कंडीशन पुट करेंगे और कंडीशन ट्रू होगा तो जो कंडीशन ट्रू होगा उसमें एक ट्रू हो जाएगा और एक फॉल्स हो जाएगा। कैसे करेंगे, देखिए हमारे पास रीड करेंगे, read two numbers A and B, A और बी दो नंबर्स को रीड कर लिए, कंपेयर करेंगे। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे if A is greater than B then go to a step. किस स्टेप पे, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये बड़ा हो जाएगा, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं। अगर मान लीजिए ये कंडीशन फॉल्स हो गया, A greater than B false हो गया, तो अगर फॉल्स होता तो क्या होगा, बी बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख देंगे बी इज ग्रेटर। और हम लोग ये देख के चल रहे हैं कि अगर एक कंडीशन फॉल्स हुआ तो बी बड़ा हो जाएगा, और हम ये मान लिए कि कंडीशन फॉल्स हो गया तो नेक्स्ट स्टेप पे चले जाइए। लेकिन अगर कंडीशन फॉल्स नहीं हुआ तो चले जाएंगे स्टेप फाइव पे। कैसे पता चला, क्योंकि देखिए ये स्टेप फुल हो चुका है तो स्टेप फाइव पे जाएंगे और यहाँ पे प्रिंट कर देंगे ए इज ग्रेटर।
आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं? अगर एक कंडीशन ट्रू हुआ तो कहाँ आ जाएगा, स्टेप फाइव पे। स्टेप फाइव पे क्या प्रिंट करेगा, ए इज ग्रेटर। क्लियर है? लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स हुआ तो स्टेप फाइव पे नहीं जाएगा, तो कहाँ जाएगा ये, जस्ट नीचे वाले स्टेप पे, स्टेप फोर पे, और यहाँ प्रिंट करेगा बी इज ग्रेटर, और स्टेप सिक्स में हो जाएगा स्टॉप। यहाँ पे एक स्टेप बढ़ गया पहले वाले प्रोग्राम से। अब यहाँ पे समझ पा रहे हैं आप कि हो सकता है कि आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा हो कि अगर ये कंडीशन फॉल्स हुआ तो स्टेप फोर को प्रिंट करेगा, क्या फिर स्टेप फाइव पे आएगा? तो नो, ये हम लोग स्टेप बाय स्टेप लिख रहे हैं समझने के लिए, ऐसा नहीं होगा। जब हम लोग फ्लो चार्ट ड्रॉ करेंगे तो वहाँ पे कंडीशन पुट करेंगे इस तरह का डायमंड में कि क्या ए बड़ा है बी से। अगर कंडीशन फॉल्स हुआ या ट्रू हुआ, अगर ट्रू हुआ तो इधर जाएगा, अगर फॉल्स हुआ तो इधर जाएगा, और दोनों ही केस में यहाँ पे आकर स्टॉप हो जाएगा। तो दोनों में से किसी एक स्टेप को ही फॉलो करेगा। तो ये हम लोग आज के लेक्चर में चार algorithm का सिंपल सिंपल प्रोग्राम किए। बाकी जो बेहतर प्रॉब्लम है जो आपके एग्जाम में आ सकता है वो आपको एप्लीकेशन पे डाल दिया गया है और उसके प्रॉब्लम को आप सोल्व करेंगे। जैसे कि आपका क्वाड्रेटिक रूट्स का algorithm कैसे फाइंड कर देंगे, तीन नंबर का हम लोग algorithm कैसे कंपेयर करके, जैसे यहाँ पे दो नंबर को कंपेयर किए तो तीन नंबर को कैसे कंपेयर करेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इस तरह के कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपको एप्लीकेशन पे होमवर्क के रूप में मिलेगा, आप उसको वहाँ पे सोल्व कर लेंगे। उसका वीडियो भी आपको सोल्यूशन वीडियो आपके एप्लीकेशन पे ही मिल जाएगा।